हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएँगे चौले की सब्ज़ी। तो इसके लिए 200 ग्राम चौले लिए हैं, अच्छे से साफ़ कर लिए हैं। इधर कुकर में पानी गर्म हो गया है, इसमें डालेंगे एक चम्मच तेल, एक चम्मच नमक और आधी सी चम्मच हल्दी। सब डाल के इसमें डालेंगे चौले। चौलों को डाल के ढक्कन लगा देंगे और चार सीटी आने तक पकाएँगे। कुकर की गैस निकाल के चेक करते हैं। ये देखिए एकदम परफेक्ट चौले पककर तैयार है। थोड़ा दबा के देख लेते हैं, देखिए पक गए हैं। अब एक कढ़ाई में थोड़ा तेल गरम करेंगे। तेल गरम हो चुका है। अब डालेंगे इसमें जीरा, थोड़ी सी हींग, तेज़पत्ता, थोड़ी साबुत काली मिर्ची और दालचीनी, थोड़ा साबुत धनिया और अब डालेंगे कटा हुआ प्याज। सभी को अच्छे से भूनेंगे तेल में पहले। पहले सब इनको भून लेंगे और आधे से भूनने के बाद अब डालेंगे इसमें लहसुन और अदरक का पेस्ट। ये देखिए बारीक पेस्ट बना लिया है हमने। अच्छे से भूनेंगे इनको सबको ब्राउन होने तक। ये देखिए ब्राउन हो चुके हैं। अब डालेंगे मसाले, लाल मिर्च, हल्दी। हल्दी थोड़ी कम डालेंगे, पहले डाल दिए इसलिए। और डालेंगे धनिया। सभी को अच्छे से, सभी को डाल के, थोड़ा पानी डाल के और मसाला पकाएँगे थोड़ी देर। मसाले को अच्छे से पकाना है तेल ऊपर आने तक। अब डालेंगे इसमें नमक। नमक को अच्छे से मिला लेंगे मसाले में। देखिए परफेक्ट मसाला बनकर तैयार है। अब डालेंगे इसमें जो पकाए थे चावले उनको थोड़ा कुकर में पानी डाल के डाल देंगे और अच्छे से मिला लेंगे। पानी उबाल आ गया है। अब डालेंगे सब पिसी हुई काली मिर्ची, अच्छे से मिलाएँगे इसको भी। और अब डालेंगे इसमें कटा हुआ धनिया, हरा वाला, अच्छे से मिला देंगे धनिया को भी। गैस बंद कर देंगे और ये बनकर तैयार है परफेक्ट चौले की सब्ज़ी। Thank you.